बारिश के मौसम में चाय पीना सबको बहुत पसंद आता है और उसके साथ ये गरम-गरम नाश्ते मिल जाए तो चार चाँद लग जाता है। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं। और कुछ मैं यहाँ पे तैयारी कर ली हूँ, चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ थोड़ा सा वॉलनट ली हूँ, थोड़ा सा काजू ली हूँ। इसको आप दरदरा एकदम पाउडर बना लें, क्योंकि बच्चे अलग-अलग आप देते हैं तो कोई ड्राई फ्रूट्स खाता है नहीं खाता है, तो इस वजह से नाश्ते में एक तो बहुत अच्छा टेस्ट भी आ जाएगा और बच्चे के पेट में भी चले जाएंगे, उन्हें पता भी नहीं चलेगा। तो दो मैं यहाँ पे बड़े-बड़े आलू बॉयल्ड मेरे पास फ्रीज़ में था वो मैं ले ली हूँ और उसी में ड्राई फ्रूट्स दरदरा डाल दें, थोड़ा सा नमक डालें, थोड़ा सा लाल मिर्च डालें, थोड़ा सा धनिया का पत्ता डालें, कटा हुआ प्याज आप बारीक कटा हुआ थोड़ा सा उसमें डाल दें। कोई भी मनपसंद इसमें सब्जी आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं फ्रोजन मटर था उसको भी मैं डाल दी हूँ। हाथ से आप उसको मसल लें ताकि अच्छे से एकदम वो मिक्स हो जाए, क्योंकि पहले से आलू अगर बॉयल रहता है ना तो ये नाश्ता पाँच से दस मिनट में बनकर रेडी हो जाता है। थोड़ा सा अगर चटपटा बनाना चाहते हैं तो जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, दो चम्मच यहाँ पर बेसन डालें और बेसन डालकर थोड़ा सा यहाँ पर आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालें और मखाना, सूखा मखाना मैं रोस्ट करके मिक्सी में पाउडर करके रखती हूँ, वो मखाना का पाउडर मैं यहाँ पे चार चम्मच छोटा चम्मच से डाल रही हूँ। इससे एक तो बहुत अच्छा टेस्ट भी आएगा और ये हेल्दी भी होता है मखाना। तो बच्चे अलग से नहीं खाना चाहते हैं तो अगर इस तरह का कोई भी रेसिपी आप बनाएं तो उसमें ज़रूर डालें, क्योंकि मखाना बहुत ही हेल्दी होता है और सबको शरीर के लिए मतलब कि काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हाथ को अच्छे से धो लें, धोने के बाद उसमें हल्का सा तेल लगाएं और तेल लगाकर आप कोई भी शेप में, मनपसंद शेप में बना सकते हैं। यहाँ पर मैं टिक्की जैसा बना रही हूँ, छोटे-छोटे आप बनाकर आप इसे टिक्की को आप एक दिन दो दिन स्टोर करके एयर टाइट डब्बे में रख लें और जब भी आपको चाय के साथ या कोई मेहमान आने वाले हैं पहले से ही तैयारी कर लें और उसके बाद बनाने में पाँच से दस मिनट में आपका ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगा और सबको पसंद भी आएगा और सब पूछेंगे भी कि कैसे बनाया है, कितना कम सामान से और कितना मतलब कि हेल्दी तरीके से आप बनाएंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा और सब मांग मांग कर खाएंगे। यहाँ पर मैं देखिए मैदा के जगह पे ज्वार का आटा ली हूँ और थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ा सा उसमें चटपटा बनाने के लिए लाल मिर्च पाउडर डालें और नमक स्वाद अनुसार उसमें डाल दें। नमक डालने के बाद पानी डालकर एक अच्छा सा घोल हमें तैयार कर लेना है और घोल एकदम बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी मत करिएगा। इस टिक्की के ऊपर ये ज्वार का अगर घोल का लेप लग जाएगा ना तो ये अब बहुत ही सॉलिड हो जाता है और पेट भी एकदम भरा भरा रहता है।
तो इस तरह से देखिए एकदम ये घोल बनकर तैयार हो गया है। धीरे धीरे पानी डालिएगा और आराम से इसको घोल को तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए इसी तरह का आपको चाहिए। यहाँ पर गेहूँ के आटे का मार्केट में बर्मीसिली बारीक वाली मिलती है, उसको ले लेना है। उसको अच्छे से एक प्लेट में चूर चूर कर लें और एक फ्राई पैन लें, हल्का सा एक चम्मच तेल डालें उसमें, एक डेढ़ चम्मच से ज़्यादा नहीं डालिएगा। और तेल डालकर उसको गरम करें, उसको उसमें डीप करें। डीप करने के बाद उसको अच्छे से आप निकाल लें। और यहाँ पर देखिए पूरा अच्छे से लेप का कोटिंग हो चुका है। अब इसे बर्मीसिली में डाल दें। बर्मीसिली में डालने से मतलब कि इसमें अच्छे से चिपक जाते हैं और ये फिर अब बाहर ज़्यादा नहीं निकल पाएंगे। और इसे लगाने से ये बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बनेगा और सबको बहुत ही पसंद आएगा। अब ये गर्म हो गया है फ्राई पैन, उसी में डालें। लो मीडियम में इसको सेकें, दोनों तरफ से उलटते पलटते आपको सेकना है और सेक कर इस नाश्ते को तैयार करना है। डीप फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है और धीरे धीरे आप पकाएंगे, बेसन भी अच्छे से पक जाएंगे और ज्वार के आटे भी अच्छे से पक जाएंगे, कोई कच्चापन नहीं लगता है। और दोनों तरफ से करारे सेकते हुए ये नाश्ता को आप तैयार कर लें। और यहाँ पर देखिए पूरे अच्छे से ये सेक गए हैं। अब इसे आप एक प्लेट में निकाल लें। जो भी एक्स्ट्रा बर्मीसिली है उसको हटा देना है और उसके बाद उसको साफ़ करके फ्राई पैन फिर उसमें तेल डालिए और दूसरा लॉट भी आप इसी तरह से बनाकर रेडी कर लें। सारे नाश्ते एकदम मिनटों में बन जाते हैं और सबसे बड़ी बात है कि सबको बहुत पसंद भी आती है और बनाना बहुत ही आसान भी है। बच्चों के लंच में आप दे दें। थोड़ा सा मैं यहाँ पे नमकीन बनाई थी, नमकीन डालूंगी। बिस्किट भी आटा का गेहूं का रहता है वो भी दो तीन रख दें तो ये एकदम पेट को फुल भी रखेगा और बच्चे चटपटे खाएंगे भी। और ऐसे ऐसे नाश्ते आप देंगे तो बच्चे ज़रूर खाएंगे। और यहाँ पे देखिए सारे प्लेट एकदम तैयार हो गए हैं। अब इसे आप चाय के साथ भी खा सकते हैं। शाम को हल्की फुल्की भूख में आप इसे बनाकर रख देंगे तो बहुत ही ए, मतलब कि टेस्टी लगता है और फटाफट ये बन जाता है। तो यहाँ पर मैं गरम-गरम चाय बना ली हूँ दूध वाली और इसके साथ सबको ये नाश्ता मैं दूंगी और सब अच्छे से खाते हैं। बराबर मैं बनाती रहती हूँ और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैं सोची कि आप लोग से ये रेसिपी को शेयर करूँ। कैसा लगा मेरी रेसिपी आप लोग ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगता है तो लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।